नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विकास कुमार। चुनावी चर्चा में अक्सर हमारे साथ किसी राजनीति पार्टी के नेता होते हैं या किसी सामाजिक संगठन से जुड़े सामाजिक कार्यकर्ता, लेकिन आज हमारे साथ चुनावी चर्चा में ना तो किसी पार्टी के नेता हैं ना ही कोई सामाजिक कार्यकर्ता, लेकिन बातें राजनीति की होगी, बात भागलपुर की होगी, बात वर्तमान में भागलपुर विधानसभा सीट से टिकट की दावेदारी पेश करने वालों की होगी, बात भागलपुर की समस्या और मुद्दे की होगी। हमारे साथ चुनावी चर्चा में शामिल हैं संस्कृति राठौर। संस्कृति राठौर भागलपुर की रहने वाली हैं और दिल्ली में रहकर मैनेजमेंट की पढ़ाई करती हैं। आज हमारे साथ हैं। सबसे पहले तो स्वागत है।
जी, पहले मैं धन्यवाद करना चाहूँगी आपके सिल्क, SILK TV चैनल का, जिसने मुझे यहाँ पे मौका दिया भागलपुर के के लिए बोलने के लिए। और फिर
सवाल से शुरुआत करते हैं और सवाल है कि यहाँ से भागलपुर में जो है चुनाव होने हैं विधानसभा के, और बरसों से लोकसभा और विधानसभा के चुनाव हो रहे हैं, लोग यहाँ से जीत भी रहे हैं, विधायक सांसद यहाँ तक यहाँ से लोग जीत कर दिल्ली तक पहुँच गए हैं, लेकिन भागलपुर की जो समस्या है वो भागलपुर में ही धरी की धरी रह गई है।
जी, तो पहले तो बात करते हैं हम यहाँ के जनप्रतिनिधि की, जो जीतते हैं और वो जीत के यहाँ से दिल्ली या पटना प्रवास कर जाते हैं, उनको उनको हम वोट क्यों देते हैं? क्योंकि वो भागलपुर के लिए काम करें, लेकिन वो हमारे वोट लेने के बाद वो भागलपुर में नज़र तक नहीं आते हैं। तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम उनको समय-समय पे उनको याद दिलाएं कि हमने उनको वोट क्यों दिया है। हम उस चीज़ों के लिए उन, उनसे हर चीज़ के लिए सवाल करें कि हमारा भागलपुर आज पूरे बिहार में पिछड़ा क्यों रह गया है। ना सड़, ना सड़क है हमारे भागलपुर में, आप देख सकते हैं भागलपुर में एक अ, आपको स्ट्रीट लाइट नहीं मिलेगी कहीं जगह पे। बहुत सारी समस्याएं हैं हमारे भागलपुर में। तो मैं कहना चाहती हूँ, हमारे सबसे पहले तो हमारे जनप्रतिनिधि की गलती तो है ही, उससे ज़्यादा गलती है हमारे आम जनता की, जो हम वोट करते हैं और उनसे फिर सवाल ना करके उनके भागलपुर आगमन पे बुके देते हैं, उन्हें चादर देते हैं, उनका स्वागत करते हैं ज़ोरदार। आखिर वो क्यों, मैं पूछना चाहती हूँ वो क्यों क्यों करते हैं वो ऐसा? उनसे सवाल करिए कि वो विकास क्यों नहीं करते हैं हमारे भागलपुर का। इसमें हमारे आम जनता का क्या गलती है? आपको तो मैंने वोट दिया, आपको काम करने के लिए मैंने वोट दिया, तो फिर आप काम क्यों नहीं कर रहे हैं?
इस बार के विधानसभा चुनाव में जो है फिर से राजनीति पार्टी के जो प्रत्याशी होंगे वो सामने आएंगे, वोटिंग भी होगी, लोग यहाँ से जीतेंगे भी। जनता बरसों से वोटिंग करती आई है अपने शहर के विकास के लिए, अपने समाज के विकास हो। क्या इस बार भी जनता भागलपुर की इसी उम्मीद में वोट करेगी कि इस बार भागलपुर की जो समस्या है, शहर की जो समस्याएं हैं, जाम की समस्याएं हैं, भोलानाथ पुल की समस्याएं हैं, हवाई सेवा है, क्या ये समस्याएं इस बार खत्म हो जाएगी?
जी, मतदान का अभी वक्त है तो हमें हमें मतदान भी करना है, घर से हमें निकलना है। आ, उसी रूप से जैसे हम अपने किसी आ, बहुत ज़रूरी काम के लिए निकलते हैं तो हम वोटिंग के दिन भी निकलेंगे और वोट करेंगे। लेकिन हमारा सिर्फ वोट करना काम नहीं है, हम वोट तो करेंगे, जनप्रतिनिधि जीत भी जाएंगे और वो वो यहाँ से फिर वही वही उनका रवैया रहेगा, वो वापस यहाँ से फिर प्रवास कर जाएंगे अपना दिल्ली और पटना। तो मैं कहना चाहती हूँ आम जनता और वोटरों से कि हम इस बार वोट करेंगे, लेकिन इस बार हम उनका वो नहीं करेंगे जो हम करते आए हैं वर्षों से, उनका देखते हैं रवैया। हम अपने सवाल को उनसे निष्पक्ष होके पूछेंगे, बिना डरे और बिना किसी डर भय के उनसे सवाल करेंगे, ताकि वो उनके मन में एक डर सा हो हमारे सवाल को लेके। जनता सवाल नहीं करती है, इसलिए जनप्रतिनिधि अपने खुश रहते हैं कि हमें तो सवाल ही नहीं किया जा रहा है तो फिर हम क्यों करें काम। तो हम जनता से, मैं ये कहना चाहती हूँ आम जनता से कि मैं उनसे सवाल करें, हम हम सब मिल के उनसे सवाल करें, ताकि वक्त वक्त पे उनको सवाल मिले तो वो उस हिसाब से काम भी करें।
भागलपुर स्मार्ट शहर की सूची में शामिल हो गया है। ज़मीनी स्तर पर अगर देखा जाए तो कोई भी स्मार्ट सिटी, स्मार्ट की रूपरेखा जो है वो दिखाई नहीं पड़ रही है, और इस चीज़ के लिए जिम्मेवार कौन है?
जी, इस चीज़ के लिए जिम्मे जिम्मेवार तो पूरी की पूरी सिस्टम है। स्मार्ट सिटी सिर्फ स्मार्ट देखने और कहने से तो नहीं होता, और हमारा स्मार्ट सिटी के नाम पे भागलपुर कहीं से हमें तो दिखता भी नहीं कि हमारा सिटी स्मार्ट हो रहा है, जी, सूची में शामिल है।
लेकिन सूची में शामिल हो
तो मैं बताना चाहती हूँ कि स्मार्ट सिटी का मतलब क्या होता है। आपके स्ट्रीट स्ट्रीट लाइट अच्छी होनी चाहिए, हमारे सड़कें अच्छी होनी चाहिए, शहर की सौंदर्यता होनी अच्छी होनी चाहिए, जो कि जनप्रतिनिधि इन पे तो ध्यान ही नहीं दे रही है। और जैसा कि बिहार में पटना, बिहार शरीफ, मुजफ्फरपुर और हमारा भागलपुर स्मार्ट सिटी के सूची में शामिल है। तो मैं बता दूं कि news 18 का रिपोर्ट है, आप 21 जनवरी 2020 का आर्टिकल आप पढ़ सकते हैं, उसमें लिखा गया है कि यहाँ ये राज्य सरकार के अनुसार काम ना होने के वजह से वो 26 करोड़ रुपए जो है वो वापस केंद्र सरकार लेने लेने के लिए वो कह रही हैं, क्योंकि यहाँ के यहाँ डबल इंजन की सरकार है, वो काम ही नहीं करती हमारे स्मार्ट सिटी पे कि इस पे काम होना चाहिए, हमारा सिटी स्मार्ट हो, हमारा
इन, इस, सरकार जो है स्मार्ट सिटी के लिए योजना तो लाई, यहाँ तक कि आपके शहर को पैसे भी दिए गए, लेकिन वो पैसे रिटर्न हुए हैं।
हाँ, वो पैसे रिटर्न हुए क्योंकि यहाँ पे एक तो भ्रष्टाचार भरा पड़ा है, हमारे जनप्रतिनिधि आगे नहीं आ रहे हैं उसके लिए कि आ, मतलब आ, देखें तो आप हर कोई यहाँ पे भ्रष्ट है, चाहे वो नगर आयुक्त से लेके हो, चाहे वो विधायक हो या सांसद हो, कोई भी आपको काम करने के इरादे से नहीं दिख रहे हैं यहाँ पे। तो वो मैं वो देखना चाहती हूँ कि हमारा सिटी अगर स्मार्ट के सूची में शामिल है तो वो क्यों नहीं वो इस पर काम कर रहे हैं।
देखा जाए तो जब भी बात बदलाव की होती है, और बरसों से बात जो है बदलाव की भी हुई और चेहरा जो है जनप्रतिनिधियों का बदला भी, लेकिन बात यहाँ की शहर की जो सूरत है वो नहीं बदली।
जी, जनप्रतिनिधि बदले भी, जैसे कि भाजपा का गढ़ रहा है भागलपुर, तो उनको हरा के हमारे बुलो मंडल सांसद बने राजद से, फिर विधायक बने अजीत शर्मा जी कांग्रेस से, अज, अरिजीत चौबे जी को हरा के। तो बदलाव तो हुआ ही इतने दिनों में, जनता भी बदलाव बदलाव के कारण से इनको वोट करके इनको जिताएं कि ये काम करेंगे। लेकिन ये क्या करते हैं कि इनको कहना है कि हम कभी तो सांसद कहेंगे हमारा केंद्र में सरकार नहीं है, राज्य में सरकार नहीं है। फिर जैसे कि अजीत अरिजीत शर्मा जी का ही ले लेते हैं, उनसे अगर अभी आप सवाल करिए विकास के मुद्दे पे तो वो ये कह के फिर जाएंगे कि मेरी तो सरकार ही नहीं है केंद्र में, ना तो फिर राज्य में। तो सरकार से क्या मतलब है? आप अगर भागलपुर के जनप्रतिनिधि हैं तो आप इसके हिसाब से आप काम कर सकते हैं। अगर आप आवाज़ उठाएंगे सदन में तो आपकी आवाज़ को सुना जाएगा, क्योंकि आपको हमने वोट दे के वहाँ भेजा है। तो इनको काम करना चाहिए।
एक स्मार्ट सिटी के लिए लोगों का स्मार्ट होना क्या ज़रूरी है? अगर हाँ तो कितना, अगर नहीं तो क्यों नहीं?
स्मार्ट होना लोगों का ज़रूरी नहीं है। मैं मेरा कहना है अगर मेरा दिमाग स्मार्ट है या फिर हम शहर को स्मार्ट बना, लोग लोग स्मार्ट हो ये हमें मैटर नहीं करता, हमारा सोच स्मार्ट होना चाहिए, मेरे ख्याल से तो ये है।
एक महिला होने के नाते आपसे जानना चाहेंगे कि बरसों से भागलपुर जो है, चाहे लोकसभा का चुनाव हो या फिर विधानसभा का चुनाव हो, बरसों से महिला के हाथ में बागडोर नहीं दी सौंपी गई है। एक महिला महिला पर्सन होने, फीमेल पर्सन होने के नाते आपसे जानना चाहेंगे, क्या इस बार जो है महिला पर्सन को यानी कि महिलाओं के हाथ में भागलपुर विधानसभा की बागडोर सौंपी जाए, कमान सौंपी जाए?
जी, पहले तो मैं बता दूं कि मैं लिंग भेद में विश्वास नहीं करती। अगर आपको विकास करना है तो वो कोई भी कर सकता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ महिलाएं या युवाएं विकास कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आपको है कि मुझे अपने शहर के लिए कुछ करना है, विकास करना है, तो वो हम आप कोई भी युवा, कोई भी वर्ग के लोग कर सकते हैं। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगी कि ऐसा कोई नहीं, कुछ नहीं है कि महिला को ही एक यहाँ से उम्मीदवार होना चाहिए। कोई भी जनप्रतिनिधि हो, वो सिर्फ उनके अंदर होना चाहिए कि मुझे अपने शहर के लिए, विकास के लिए काम करना है, तो वो कर सकते हैं।
भागलपुर की हैं, शहर की जो गतिविधियां हैं उससे वाकिफ़ वाकिफ़ हैं और ख़ासकर यहाँ पली बड़ी हैं, तो यहाँ के हर एक बिंदुओं से आप वाकिफ़ होंगी। तो एक देखा जाए तो खासकर यहाँ पर जो है महिला कैंडिडेट अगर देखा जाए, चाहे वो एनडीए से हो चाहे वो महागठबंधन की ओर से हो, तो कोई ऐसा लगता है कोई महिला कैंडिडेट जो कि शहर को विकास की राह पर स्मार्ट सिटी की जो ये नाम जो सूची में शामिल हुआ है उसको उस सूची में शामिल कर दे, स्मार्ट सूची में शामिल कर दे, कोई महिला नेत्री शहर की?
शहर की पहले तो मैं तो किसी पॉलिटिकल पार्टी से भी नहीं हूँ और मुझे कुछ इतना ये इन पार्टियों का कुछ नॉलेज भी नहीं है, तो मैं और, और किसी को मैं इतना जानती तक नहीं हूँ कि मैं बता सकूँ कि ये उम्मीदवार हो सकती हैं, तो इस विषय में मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगी फ़िलहाल अभी।
चलिए, विधानसभा का चुनाव होने हैं, जल्द ही जो है उम्मीदवारों की सूची शहरवासियों के सामने होगी और इसको लेकर जनता से क्या, भागलपुर वासियों से, खासकर भागलपुर वासियों से क्या कहना चाहेंगे?
जी, मैं कहना चाहती हूँ अपने भागलपुर वासियों से कि आप उसी तरह वोट दें। ज़रूरी नहीं है कि आप जनप्रतिनिधि बदलें, ज़रूरी ये है कि आप जागरूक हों और आप उनसे सवाल वक्त वक्त पे करते रहें ताकि उनको डर हो आपके सवाल का कि जनता हमसे सवाल कर रही है तो उनके सवालों पे मुझे खरा उतरना है। यही हम हम वोट तो दे देते हैं लेकिन उसके बाद हम उनसे सवाल जो नहीं करते तो उनके मन में कोई डर भय नहीं होता है, तो वो काम क्यों करेंगे। मैं ये कहना चाहती हूँ अपने भागलपुर वासियों से कि वोट हम इस बार भी देंगे और जनप्रतिनिधि चाहे जो भी हों, लेकिन वोट दे के मुझे अपने आ, वोट, मैंने जो वोट दिया है पाँच साल के लिए, मैं उस उसके लिए सवाल समय समय पे जनप्रतिनिधि से करती रहूं या करते रहें ताकि वो उनके आ, वो वो हमारे सवालों के जवाब दें और हमारे भागलपुर का विकास करें और हमारा भागलपुर बिहार नम, बिहार में नंबर वन पे हो, मैं ऐसा देखना चाहती हूँ। इसके लिए हमारे सारे आम जनता को जागरूक होना पड़ेगा और हमें हमारे युवा साथियों को भी जागरूक होना पड़ेगा। इसलिए और बस धन्यवाद, मैं और कुछ नहीं।
चलिए, शुक्रिया, धन्यवाद बातचीत के लिए। और मैं भी चाहूँगा कि आप भी लोकतंत्र के इस महापर्व का हिस्सा बने और अपने नज़दीकी मतदान केंद्र पर जाकर, हालांकि कोरोना का काल चल रहा है तो सावधानी भी ज़रूरी है, तो सावधानी बरतते हुए अपने नज़दीकी मतदान केंद्र पर जाकर लोकतंत्र के इस महापर्व में हिस्सा लें और अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें। मेरा नाम विकास कुमार सिंह है और कैमरा के पीछे सुमित राज मौजूद हैं। हमारा ये video देखने के लिए आपका शुक्रिया।